Hello friends, Laxmi Narayan education channel पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने Flander's interactions analysis का, का फर्स्ट पार्ट किया था, ठीक है। अब उसके बाद करते हैं इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में जिसमें हम इसके assumption, एडवांटेज, डिसएडवांटेज और ऑब्जेक्टिव्स करेंगे। तो सबसे पहले क्या है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ठीक है। तो करते हैं, पहले ओवरव्यू देख लेते हैं पहली वाली वीडियो का। जो Flander's interactions analysis क्या था, इसमें क्या है कि इंटरेक्शन होता है टीचर एंड स्टूडेंट के बीच में क्लास के अंदर। इसमें क्या है, जो टीचर का जो बिहेवियर है उसका ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन किया जाता है। जो ऑब्जर्वर होता है वो क्लास में बैक बेंच पर बैठ के क्या ऑब्जर्व करता है, जो पूरी एक्टिविटीज़ यानी कि टोटल एक्टिविटीज़ होती हैं क्लासरूम के अंदर, उन सब का ऑब्जर्वेशन करता है और उन सबको एक मतलब कैटेगरीज देकर उसमें मेंशन करता है, ठीक है। जो Flander's interactions analysis था उसमें फ्लैंडर ने क्या किया था, इनको टेन कैटेगरीज में डिवाइडेड कर दिया था, जिसमें था टीचर्स टॉक्स में आती थी सेवन कैटेगरीज और स्टूडेंट टॉक्स में आती थी हमारी टू और नो टॉक्स में वन। यानी कि टीचर्स टॉक का मतलब है कि जो अध्यापक वार्ता और स्टूडेंट टॉक्स का विद्यार्थी वार्ता और नो टॉक्स का मतलब ये था कि शांति वार्ता, ठीक है। अब जो टीचर टॉक्स था उसमें क्या थे, दो थे, इनडायरेक्ट इंडायरेक्टिव और इन्फ्लुएंस और डायरेक्ट इन्फ्लुएंस। इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस में थे हमारे फोर पार्ट और डायरेक्ट इन्फ्लुएंस में थे थ्री पार्ट, यानी कि टोटल थे हमारे सेवन पार्ट। सबसे पहले आता है कि पहली कैटेगरी आती है, उसमें क्या कर, जो टीचर है वो विद्यार्थियों की भावना को समझता है, उनके इमोशन को समझता है। और दूसरा आता है कि वो उनको मतलब उनका अप्रिसिएटिंग वर्ड बोलता है, उनका इंटरेस्ट इंक्रीज करने के लिए, उनका इंटरेस्ट बनाने के लिए टॉपिक्स में, ठीक है। उसके बाद का जो टीचर है वो क्या करता है कि जो स्टूडेंट्स के जो थॉट्स हैं उनको एक्सेप्ट करता है। फिर आती है हमारी फोर्थ कैटेगरी, जिसमें क्या करता है वो टीचर है जो क्वेश्चन पूछता है। उसके बाद आता है हमारे फिफ्थ कैटेगरी। फिफ्थ कैटेगरी में क्या होता है, जो टीचर है वो स्पीच यानी कि लेक्चर देता है। और सिक्स्थ कैटेगरी में क्या होता है कि वो इंस्ट्रक्शन देता है स्टूडेंट्स को कि अपनी बुक खोलो या बंद करो, जो भी वो होता है उसके लिए इंस्ट्रक्शन देता है विद्यार्थी को, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा सेवन कैटेगरी। सेवन्थ कैटेगरी में क्या होता है कि जो टीचर है या वो क्या करता है कि जो स्टूडेंट है, जैसे कोई क्लास में मिसबिहेव कर रहा है तो वो उनके लिए मतलब कुछ वर्ड्स बोलता है कि आपका बिहेवियर अच्छा नहीं क्लास में, मतलब कुछ ऐसे बैड गुड वर्ड्स बोलता है बच्चे की भावना को ध्यान में रखते हुए। उसके बाद आता है कि हमारा स्टूडेंट टॉक्स के अंदर यानी कि एट्थ कैटेगरीज है, जिसमें क्या है कि जो जो विद्यार्थी है वो क्या रिस्पॉन्स करते हैं टीचर्स के क्वेश्चन का, यानी कि आंसर देते हैं। फिर उसके बाद आती है हमारा नाइन्थ कैटेगरीज उसमें क्या है, जो स्टूडेंट हैं वो क्या करते हैं, इनिशिएट करते हैं, यानी कि खुद से पहल करते हैं जो टॉपिक है उसके ऊपर कन्वर्सेशन करने के लिए, ठीक है, वहाँ पे खुद से पहल करते हैं। उसके बाद आता है लास्ट हमारी टेंथ, जिसमें साइलेंस और कन्फ्यूजन होता है। जैसे कोई टीचर है, अगर वो पढ़ा रहा है तो वो थोड़ी देर के लिए बीच में रुक जाता है, ये देखने के लिए विद्यार्थियों को वो कितना समझ रहा है, या फिर अपने जो नेक्स्ट पॉइंट को देखने के लिए थोड़ा ब्रेक ले लेता है। तो वहाँ पे क्या हो जाता है, किस कुछ टाइम के लिए क्लास में शांति हो जाती है। तो ये था हमारी पहली वाली वीडियो का ओवरव्यू। उसके बाद आते हैं ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स क्या है हमारा पहला आता है कि to recognise the teacher behaviour from teacher student interaction. इसका मतलब पहला ऑब्जेक्टिव्स क्या था, यानी कि उद्देश्य क्या था कि जो मतलब टीचर का जो बिहेवियर है, ठीक है, स्टूडेंट के लिए उन यानी कि उन दोनों के बीच का जो इंटरेक्शन हो उनका रिकॉग्नाइज करना, ठीक है। सेकंड था टू do remedial planning, यानी कि निदानात्मक प्लानिंग करना, यानी कि योजना बनाना, ठीक है। उसके बाद आता है to collect the factual figures and systematic information data regarding teacher behaviour and through this method. इस, इस मेथड के द्वारा क्या करना था कि जो टीचर का जो बिहेवियर है उनका मतलब डाटा कलेक्ट करना है इन सिस्टमेटिक, यानी कि एक सिस्टम सिस्टमेटिक वे में, ठीक है, उसकी इंफॉर्मेशन उसके डाटा को कलेक्ट करना। अब आते हैं हमारी अजम्पशन आफ्टर ऑब्जेक्टिव्स। अजम्पशन में क्या है कि हमारा फर्स्ट आता है कि the class atmosphere has great effect on all the activities of the student. Assumption मतलब धारणाएँ। तो इसमें फर्स्ट में क्या कहता है कि जो क्लास का जो एटमॉस्फेयर यानी कि वातावरण होता है उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है जो क्लास के जो स्टूडेंट की एक्टिविटीज़ होती है उनके ऊपर, ठीक है। सेकंड आता है the interaction between the teacher and the student has great importance. जो स्टूडेंट और टीचर के बीच का जो इंटरेक्शन है, यानी कि जो उनके बीच की जो क्रिया है, एक दूसरे के बीच की जो कम्युनिकेशन है या या कह सकते हैं डिस्कशन है, वो क्या है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। उसके बाद आता है the behaviour of the teacher affects the behaviour of the student, यानी कि जो अध्यापक का जो बिहेवियर होता है यानी कि व्यवहार होता है वो क्या करता है, विद्यार्थी के व्यवहार को प्रभावित करता है। उसके बाद आता है democratic atmosphere affect the performance of the child, यानी कि जो स्वतंत्र वातावरण होता है वो क्या करता है कि जो विद्यार्थी यानी कि जो बच्चा उसके बिहेवियर को क्या करता है, अफेक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद आता है verbal behaviour is more credible than non verbal behaviour, यानी कि जो वर्बल बिहेवियर होता है यानी कि हम कहते हैं जो शाब्दिक व्यवहार होता है वो क्या ज़्यादा अच्छा होता है नॉन मतलब अन अशाब्दिक व्यवहार के कंपैरिजन में, ठीक है। उसके बाद आता है class behaviour can be change by feedback, यानी कि जो टीचर का जो बिहेवियर था या यानी कि उसमें कुछ कमी रह गई है तो उसको क्या है कि हम फीडबैक के द्वारा क्या चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि the teacher Teachers class behaviour can be analysed factually, यानी कि फैक्ट्स के आधार पर जो किया टीचर का बिहेवियर उसको एनालाइज करते हैं, ठीक है, कर सकते हैं। तो ये थी हमारी अजम्पशन। अब उसके बाद देखते हैं एडवांटेज, यानी कि जो फ़ायदे हैं उसकी जो फ्लैंडर की वो क्या है, फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस की। सबसे पहले आता है कि information about interaction of the whole class can be got, यानी कि जो इंफॉर्मेशन होती है इंटरेक्शन के, यानी कि जो उनके बीच का डिस्कशन है टीचर और स्टूडेंट का, उसमें क्या होता है, जो पूरी क्लास है उसका मतलब उनके बारे में क्या इंफॉर्मेशन मिल जाती है उस इंटरेक्शन के द्वारा, ठीक है। उसके बाद आता है कि जो प्रोवाइड्स करता है proper feedback to the teacher and the student, जो टीचर और स्टूडेंट के लिए क्या कि प्रॉपर यानी कि पूरा पूरा फीडबैक देता है कि उनका जो परफॉर्मेंस है वो क्लास में कैसी रही है, उनका फीडबैक कैसा रहा है क्लास के अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है कि effective method to estimate the social and emotional emotional atmosphere of the class, यानी कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेथड है किसके लिए कि जो सोशल यानी कि जो सामाजिक कौशल आ, होता है, यानी कि यानी कि सामाजिक कौशल कह सकते हैं वातावरण होता है जो क्लास का, उसके लिए क्या है कि एक इफेक्टिव मेथड है। Useful method for in service teacher also, यानी कि जो टीचर्स की जो सर्विस है यानी कि जो वर्क है उसके लिए क्या है मेथड बहुत ज़्यादा ही यूजफुल है। Factual method of class teaching, यानी factual method of class teaching का मतलब ये है कि जो क्लास में क्लासरूम में जो teaching हो रही है उनके आधार पर मतलब उनके जो फैक्ट्स हैं उनके आधार पर ही इनका एनालिसिस किया जाता है। Analytic method to know about each activities of the class. Analytic method कौन सा होता है, इसमें क्या होता है कि जो हम यानी कि किसी भी विषय यानी यूनिट को उसको सब पार्ट्स में डिवाइडेड करके उनके बारे में क्या जानकारी लेते हैं। तो सेम इसी तरह इस मेथड में क्या होता है कि जो टीचर का जो बिहेवियर है उसको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइडेड करके उसका बिहेवियर का एनालिसिस किया जाता है। तो ये हो गए इसके एडवांटेज। अब देखते हैं लिमिटेशन फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस की। सबसे पहले आती है in this method full detail of all activities can not be obtained and some behaviour can not be categorised and go unobserve. यानी कि इसका मतलब ये है कि इस एक्टिविटी के दौरान जो क्लासरूम एक्टिविटीज़ हो रही है वहाँ पर कई बार क्या हो जाता है, कुछ जो बिहेवियर होते हैं यानी कि जो टीचर्स के होते हैं या स्टूडेंट्स की एक्टिविटी होती है वो क्या हो जाती है अन यानी कि उनको ऑब्जर्व नहीं कर पाता है कर पाता है जो ऑब्जर्वर होता है, कई बार वो उनसे रह जाती हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो कैटेगरीज हैं वो कई बार अनऑब्जर्व्ड ही रह जाती हैं। तो ये उसकी क्या एक लिमिटेशन है, ठीक है, क्योंकि एक जो ऑब्जर्वर बैठा होता है वो एक साथ बहुत सारी चीज़ों पर कितना कहाँ तक ध्यान रख पाएगा कि वो टीचर्स के बिहेवियर को भी मतलब पूरी तरीके से एनालिसिस कर सके और स्टूडेंट्स की एक्टिविटीज़ को भी, ठीक है। अब उसके बाद आता है this method is related to the social skill of the organising the class arrangement. जो ये स्किल है किससे, यानी कि सोशल यानी सामाजिक स्किल है, ठीक है, उससे क्या है कि रिलेटेड है क्लासरूम के अरेंजमेंट, यानी जो क्लासरूम का प्रबंधन होता है, ठीक है, उससे रिलेटेड है। This is an expensive method and it is not ऑलवेज पॉसिबल। ये मेथड है जो क्या एक्सपेंसिव है, एक्सपेंसिव है और वो मतलब ऑलवेज इसके लिए मतलब पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि इसके जो ऑब्जर्वर होता है इसके लिए उसको मतलब एक परफेक्ट कहते हैं कि यानी कि वेल्ड मतलब एक्सपीरियंस ऑब्जर्वर की ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसका जो एनालिसिस करने के लिए जो टीचर्स का बिहेवियर है और जो स्टूडेंट की जो एक्टिविटीज़ है उनका बिहेवियर का एनालिसिस करने के लिए एक वेल्ड एक्सपीरियंस ऑब्जर्वर की ज़रूरत होती है। तो कई बार ये सब का अरेंजमेंट भी नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये एक क्या है कि एक्सपेंसिव मेथड है। This is not a complete research method in itself. ये कंप्लीट रिसर्च मेथड भी नहीं इस इटसेल्फ है, कह सकते हैं कि एक तरीके से कह सकते हैं कि नेचुरल प्रोसेस नहीं है, ठीक है। Sometimes the class becomes monotise, monotonous because figure and systematic have to be collected, यानी कि मोनोटोस, मोनोटोनस मतलब कि नीरसपूर्ण हो जाती है, मतलब एक तरह से ही आ जाती है, उसमें नीरस नहीं, नीरस कह सकते हैं कि जैसे टेस्टलेस हो जाती है, ठीक है, या एक तरीके से ऐसी हो जाती है क्लासेस, क्योंकि इसमें क्या है कि जो फिगर है यानी कि जो गणनाएँ की जा रही हैं इन सिस्टमेटिक वे में, उसका जो टीचर का बिहेवियर है और उसका एनालिसिस किया जा रहा है, उसको कलेक्ट कर किया जा रहा है। तो उसमें क्या कई बार क्या हो जाता है क्लास में नीरस, नीरस हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आता है कि in this method there are seven categories of teacher और ओनली फोर और two categories for student talks, यानी कि इसमें क्या हो जाता है कि जो लिटिल अटेंशन पेड होती है फिर स्टूडेंट के लिए, क्योंकि टीचर्स के लिए तो क्या है कि सेवन कैटेगरीज बनी हुई है और जो स्टूडेंट है उनके लिए केवल क्या है कि दो ही कैटेगरीज हैं। उसके बाद आता है last point, training faithful teacher is also a problem due to the lack of the such teacher this method can not be, यानी कि इसका वही है कि अगर मतलब इस टीचर इसके मतलब जो एनालिसिस करने के लिए और इसका आउटकम निकालने के लिए क्या है कि एक ऑब्जर्वर चाहिए होता है। जो ऑब्जर्वर है वो क्या होना चाहिए कि एक एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसमें क्या है कि पूरी नॉलेज होनी चाहिए, उसको कैसे कैसे इस चीज़ का अरेंजमेंट करना है, यानी कैटेगरीज को किस कैसे कैसे लिखना है, कैसे कैसे उसके बिहेवियर का, क्योंकि इसमें क्या है कि प्रत्येक तीन सेकंड के अंदर एक मतलब कैटे-, कैटेगरीज के अंदर उसको जो ऑब्जर्वर है उसको एनालाइज करके एक अपना पॉइंट यानी कि रिकॉर्ड तैयार करना होता है हर तीन सेकंड के अंदर। यानी कि हम कह सकते हैं कि जब ये तीन सेकंड के अंदर एक डालना होता है, यानी कि एक मिनट के अंदर कितने होते हैं सिक्सटी सेकंड, यानी कि बीस जो पॉइंट्स हो उसको डालने होते हैं एक मिनट के अंदर ही। तो आप सोच सकते हैं कि इसमें एक एक्सपीरियंस टीचर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe my channel, और हाँ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, और सब्सक्राइब जरूर कर दें प्लीज़। Thank you.